आस्ट्रिलिया में प्रिस्पेन में हूँ जैवीम नमवदा है और मैंने हेडिंग दिया है कि गाय भरत की माता है और आस्ट्रिलिया में देखो कोन खाता है तो यही बताने के लिए मैं आज यहां पर लाइव आया हूँ मैं दरसल आज कोई मीटिंग नहीं है इसलिए मैं अपने फॉर्मल्स में नहीं तो आईए दिखाते हैं कि आस्ट्रिलिया में गाय को कोन खाता है और यहां पर एक बहुत बड़ी फ्रांचाइजी आस्ट्रिलिया में है तो मैं ज्यादा बात न करते हुए आपको दिखाना च चाता हूं कि यह एक फ्रांचाइज ही है जो अच्छे बीफ, पौर्क, चिकन, लैंब और ये सारा मिलता है इसका नाम है ब्रामन पाईज तो जो भारत में ब्रामन उधने कर रहे है कि गाय हमारी माता है गाय को माना नहीं चाये गाय को खाना नहीं चाहिए यहां पर वही और यह सिरिफ एक छोटा सा आउटलेट है, यह मेन दुकार नहीं है, हम रास्ते से जा रहे थे, तब यह हमारे सर जी ने, सत्विंदर टिनुजी ने मुझे बताया कि यहाँ पर तो ब्रामणों के बीफ के दुकार है, यहाँ पर तो ब्रामण गाय काट कर खाते हैं, तो मैं आपसे टिनुजी को मिलाना चाहता हूँ, और उनसे जानते हैं कि क्या वाकई में आस्ट्रेलिया में ब्रामण यहाँ पर गाय काट कर खाता है, आइए जानते हैं, सर है, यहाँ के आस्ट्रेलिया ब्रिस्बेन में रहते हैं, और सत्विंदर टिनुजी इनका नाम है, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, क्या यह सही में यह जो ब्रामण पाईज लिखा है, क्या सही में यहाँ पर गाय का मीट मिलता है? जाबीन साथियों को मेरी तरफ से अमभुदा जाबीन, यह जो ब्रामण पाईज है, यह वेरी फेमस, जैसे आपने लिखा ही, आपने देखा होगा वाहं पे लिखा है, ब्रामण सीरियसली गुड़ पाईज, इसमें यह फोटो बनिया बुलकी है, इनकी एक स्टेक पाई ह वो सारी बीफ की है, तो मेरे पास एक फ्रेंड है, यहां पे वाजी है, उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने कहा कि स्टेक लेना है, तो मैंने कहा कि स्टेक तो अच्छा कसीनों में मिलेगा, वहां पे कहते हैं नहीं स्टेक पाई इधर तो हम इपस्पिच के पास थे, त तो जब हमने का ब्रह्मन पाइज इट वस शौकिंग फ़ में तो जब जा के देखा तो वहां पे प्रुमा का आउटलेट और उसमें स्टोर है ब्रह्मन पाइज का तो ब्रह्मन पाइज का ट्रक भी था तो मैंने उनसे भी बात की गएते हैं हम भी वीफ क्या है यह सारे सप् देखो इनका लोगो भी है गाय का सर काटके इन्होंने यहां पर बनाया है तो एक बज़े के बाद यह बंद हो जाता है तो यह इस तरह से ब्रह्मन पाइज यहां पर मिलती है तो भारत के जो लोग गाय को माता बना रहे है और मुसलमानों को पीठने का काम कर रहे है उनको मैं ये बताना चाहता हूं कि यहां के ब्रामन क्या भारत के गाय को माता नहीं मानते तो ये सब मैं आप लोगों को दिखाने के लिए लाइव आया था और ये सारा ब्रामन 20 का एक बहुत बड़ा फ्रंचाइजी यहां पर चलता है जो ब्रामन गाय को यहां पर बारत के बहुत बाहर बीफ को एक्सपोर्ड करके उनकी आपर फ्रंचाइजी चलती है यह फ्रंचाइजी यहां पर चला कर गाय से उत्पन करने का काम यहां पर कर रहा है तो यह केटरिंग भी करते हैं सर तो किसी को घर पे अपने पूरे दुनिया में किसी भी कंठरी में दूद देने का काम करती है गाय जो है वो मीड देने का काम करती है गोबर देने का काम करती है लेकिन भारत की जो गाय है वो बोड देने का काम करती है और इसलिए भारत के गाय को माता बना कर उसके नाम पर मोधी जी आज प्रतानमंत्री बन गए हम इच्छा होम मिनिस्टर बन गए और इसलिए हम लोग गाई को माता समझते हैं तो मैं उनको कहना चाहूंगा कि भारत के सिगनल्स पर अलग-अलग सिगनल्स पर आपकी माताय पिखी रेती हैं उनको जरा कपड़े वगरे बनाकर घर लेकर जाओ ऐसी खुले में आपकी मा को अगर आप बाजार में लेकर जाओगे तो आप ही लोग तो आपनी लोगों के ये जो ब्राह्मन पाईज है उसी माता को काट रहा है तो ये दोगली निती पूरे विश्व में आप लोग क्यूं इस्तमाल कर रहे हो तो ये आज में एक जानकरी देने के लिए आपके आए था कि जो ब्राह्मन भारत में गाए को माता बतलता है वो ही ब्राह्मन आस्ट्रेलिया में उसको खाता है तो यही आज का मेरा एक विश्व था कि गाए भारत में माता है और वो ही गाए ब्राह्मन यहां पर खाता है जैभीम नमो बुता है